प्रेंज अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को दबा दें ताकि इसी तरह की और भी वीडियोज आप तक आसानी से पहुँच सके पढ़ाई का दवा हो या फिर काम का तनाओ परेशानियां खूब सारी है ऐसी ही एक परेशानी है जिस से लड़कों को दो चार होना पड़ता है वो है असमे सिर के बाल जढ़ना यानि गंजापन कई लड़कों के बाल कम उम्र में ही जड़ने लगते हैं कई सारी दवाएं और इलाज के बाद भी कोई असर नहीं होता बालों की सेहत के लिए जो सबसे ज़रूरी है वो है उसकी अंदरूनी सेहत ऐसे में खाने पीने पर जाता ध्यान देना होगा जितना से हत्मन खाएंगे बाल जड़ों से मजबूत होंगे आइरन से भरपूर भोजन ले बालों को साफ करने के लिए कौन सा शैंपू लगाते हैं इससे भी फर्क पड़ता है हैर फॉल और डेंटर्फ कम करने के नाम पर बहुत सारे कैमिकल युक्त शैंपू बाजार में हैं जिस वज़े से बानों को सीधा नुकसान होता है इससे पचने के लिए हर्बल शैंपू का प्रयोग करें बहुत जादा शैंपू का प्रयोग भी नुकसान करता है हफदे में दो या तीन से जादा बार बाल न धोएं कुछ घरेलू उपाय करने से भी गंजेपन से बचा जा सकता है आमले से भरपूर शैंपू प्रयोग करें या फिर कच्चे आमले के रस को नीमू के थोड़े से रस के साथ मिलाकर पांच से दस मिनट के लिए लगाएं और धो दे इससे बाल मजबूत होंगे या दर के इस मिश्रण को जादा देर के लिए बालों में न रहने दे उल्तासर भी हो सकता है मिती के बीजों को राद भर भिगोएं और सुभह उनका पेस्ट बना कर बालों में एक घंटे तक लगा रहने दे ठंडे पानी से धोएं फायदा होगा अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेर करें इसके साथ ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस बैल आइकल को दबा दें ताकि इसी तरह की और वीडियो साब तक असानी से पहुंच सकें थैंक यू